Hello traders, welcome back to my channel EQUITYSTAR. Traders, आज की इस video में मैंने फिर से आप लोग के लिए एक banknifty और nifty दोनों में ये काम करने वाला एक बेहतरीन strategy लेके आया हूँ। इस strategy में हम लोग को करना क्या है, सबसे बेस्ट पार्ट जो strategy की है इसमें डबल कंफर्मेशन होता है। फर्स्ट कंफर्मेशन हमको इंडिकेट करता है कि मार्केट का डायरेक्शन क्या है, अप साइड है या डाउन साइड है, और सेकंड कंफर्मेशन हमको एंट्री देता है, राइट। ये दोनों चीज़ें आपको पहले पता चल जाएगा कि मार्केट का किस टाइप का सेंटीमेंट है और कहाँ पे एंट्री करनी है, राइट। अब इतना ही नहीं है, इसमें इस strategy को जैसे आप यूज करेंगे इसमें आपको मार्केट में इंटर करने से पहले आपको एंट्री कहाँ पे करनी है वो प्रॉपर डिसाइड हो जाएगा, साथ में आपको स्टॉप लॉस कहाँ पे होगा ये पहले डिसाइड होता है, और इसके बाद टारगेट हमको क्या लेना है, ये तीन चीज़ें आपको प्री डिफाइंड होता है। मतलब जैसे ये सेटअप आता है ये तीन चीज़ें आपको पहले पता चल जाएगा। और एक जो मेन फैक्टर है, जैसे बिगनर्स को सबसे ज़्यादा जो हेल्प करेगा वो है कि अगर आपको स्टॉप लॉस पहले से पता होता है कि कितना रिस्क है तो आप क्वांटिटी वहाँ पे मैनेज कर सकते हैं कि कितना क्वांटिटी लेना है तो मेरे लिए अफोर्डेबल होगा, या फिर यहाँ पे रिस्क बहुत बड़ा है तो हम अवॉइड भी कर सकते हैं। तो ये सारे facility guys double confirmation strategy की साथ में इसको लाया हूं, तो बहुत बेहतरीन है। इसकी एक्यूरेसी अगर मैं बोलूं तो गाइज 80 टू 90% इसकी सबसे बेस्ट एक्यूरेसी है। तो ये one of the best strategy मेरी भी फेवरेट है, आपके लिए भी होने वाली है। तो गाइज अगर इस चैनल में आप लोग न्यू है तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें फॉर लेटेस्ट अपडेट के लिए। और गाइज video अगर पसंद आता है तो video को एक प्यारा सा लाइक जरूर कीजिएगा, जिससे कि मैं मोटिवेट हूँ और आपके लिए एक बेहतरीन कंटेंट एवरी डे कुछ ना कुछ लाता रहूँ, राइट। तो सबसे पहले यहाँ पे आगे देखते हैं कि हम लोग को क्या करना है, कैसे करना है। कुछ बेसिक फंडामेंटल रूल है, इसको समझ लेते हैं। इसमें करना क्या है कि हमको टाइम फ्रेम जो रखना है वो रखना है 5 मिनट। अब इसमें कुछ भी पूछने की जरूरत नहीं कि क्या करना है नहीं करना। 5 minute time frame standard time frame रहेगा, राइट। और इसको जो यूज करना है वो मैंने आइडियल आपको बताया, banknifty एंड यहाँ पे nifty दोनों में इसको हम लोग यूज कर सकते हैं, ठीक है। 5 मिनट टाइम फ्रेम दोनों में यूज कर सकते हैं। ये एक इंडिकेटर बेस्ड strategy है, लेकिन जो इसमें कंफर्मेशन मिलेगा काफी ज्यादा श्योरिटी के साथ मिलेगा। जो आप लोग को चार्ट पे जैसे मैं एक्सप्लेन करूंगा आपको लगेगा कि कितना ज्यादा दमदार strategy है, राइट। यहाँ पे देखिए ये दोनों चीजें आपको समझने के बाद ये जो strategy है ये हम लोग को मूविंग एवरेज पे बेस्ड काम करेगा, राइट। अब मूविंग एवरेज हमको एक ही नहीं लगाना है, दो लगाना है, जो आपने आज तक यूट्यूब पे देखा होगा। सबसे डिफरेंट चीजें मैं बता रहा हूं, आप लोग को पता ही होगा मैं कोई भी चीज लाता हूं तो कुछ ना कुछ डिफरेंट जरूर रहता है। कि सबसे पहले हम लोग इंडिकेटर में जाएंगे, कैसे लगाना है वो चीजें आपको मैं बता दे रहा हूं। यहाँ पे मूविंग एम ओ वी जैसे सर्च करेंगे, सिंपल मूविंग एवरेज जो सिंपल करके आता है वो लगा लेना। यहाँ पे देखिए मूविंग एवरेज, यहाँ पे कोई भी कुछ भी नहीं है।
इस पे जैसे क्लिक करेंगे ये यहाँ पे आके लग जाएगा, जैसे कि मैंने लगाया है। इसको दो, दो बार लगाना, मतलब टू टाइम्स लगाना है। तो देखिए गाइज, मैंने इसको पहले से लगा चुका हूं, तो मैं आप लोग को डायरेक्टली इसको जो है ना इसके सेटिंग को दिखाता हूं कि कैसे करना है। जो फर्स्ट मूविंग एवरेज है दो बार लगाना है। फर्स्ट वाला को क्लिक करेंगे सेटिंग में, लेंथ को टेन करना है, सोर्स को क्लोज रखना है, ऑफसेट जीरो रखना है, मेथड जो है एस एम ए लिखा हुआ है, इसका मतलब होता है सिंपल मूविंग एवरेज। और नीचे में जो ये लेंथ है ये फाइव रहेगा, ठीक है, ये डिफॉल्ट रहेगा। ओनली जो चेंजेस करना है यहाँ पे टेन करना है, ठीक है। और स्टाइल में देखिए इसको मैंने ब्लू लाइन से किया है टेन वाले को, ठीक है। अब इसको कर देंगे ओके, ये हमारा लग जाएगा। अब जो दूसरा आता है उसको भी क्लिक करना है सेटिंग को, यहाँ पे देखिए स्टाइल इसका कर देंगे रेड, ठीक है। अब इनपुट में जाएंगे, इसमें देखिए टेन के बदले मैंने ट्वेंटी किया है और नीचे में जो भी है यहाँ पे सारे चीजें डिफॉल्ट है, राइट। इसको करने के बाद मैं मुझे कर देना है ओके। अब जैसे ये लग गया तो इसमें हमको डबल कंफर्मेशन कैसे मिलता है इस चीज को पहले मैं एक्सप्लेन करता हूं आप लोग को। यहाँ पे देखिए, जब भी यहाँ पे यहाँ पे ब्लू लाइन जो इंडिकेट कर रहा है ये कर रहा है टेन लेंथ जो है जिसका टेन, टेन मूविंग एवरेज को, ठीक है। इसको मैं ब्लू लाइन और रेड लाइन बोलूंगा। और दूसरा यहाँ पे रेड लाइन है ये कर रहा है ट्वेंटी लेंथ मूविंग एवरेज को, ठीक है। तो आपको टेन और ट्वेंटी में डिफरेंस समझ में आ गया होगा। ये करता है ब्लू लाइन को और ये करता है रेड लाइन को, ठीक है। तो यहाँ पे जब भी हमको कंडीशन क्या देखना है कि ब्लू लाइन मान के चलो इस तरीका से मोमेंटम कर रहा है ऐसे, और रेड लाइन मान के चलो इस तरीका से मोमेंटम कर रहा है ऐसे, ठीक है। तो जब भी ब्लू लाइन ऊपर जाएगा क्रॉस करके रेड वाली लाइन को, तब हमारा बाय का सिनारियो कंफर्म होगा, ठीक है। ये फर्स्ट चीजें आपको समझ में आ गया होगा। अब सेकंड देखिए, जब भी हमारा यहाँ पे रेड लाइन इस तरीका से है, इसके नीचे इस तरीका से क्रॉस करके नीचे आता है, इस तरीका से ब्लू लाइन नीचे आ जाता है और रेड लाइन यहाँ पे ऊपर रहता है, तो इसको बोलते हैं जब भी इस टाइप का सिनारियो फॉर्म होगा तो ये हमारा सेल सेटअप को वैलिड करता है, ठीक है। और ये वाले जब भी हमारे सेटअप को ऊपर क्रॉस करता है ब्लू लाइन रेड वाली लाइन को, तो हमारा यहाँ पे बाय सेटअप को इंडिकेट करता है, ठीक है। अब ये दो चीजें आपको काफी ज्यादा क्लियर हो गया होगा। अब इतना ही नहीं है, इसमें ये चीजें जो अभी मैंने क्रॉस करने वाली लाइन अगर यहाँ पे ऊपर और नीचे करता तो बाय और सेल वाली कंडीशन जो बताया, इसमें ये एक सिंगल फर्स्ट कंफर्मेशन है कि मार्केट इस टाइप से रिएक्ट करेगा तो हमको एक कंफर्मेशन मिलता है कि यहाँ पे बाय होगा और यहाँ पे सेल होगा, राइट। जैसा कि ऊपर क्रॉस करेगा ब्लू लाइन तो यहाँ पे हमको सिंपली क्या करना है, बाय करना है और यहाँ पे नीचे में सेल करना है। ये एक कंफर्मेशन है। सेकेंड कंफर्मेशन क्या देखना, अब देखो मान के चलो कि यहाँ पे इस तरीका से ये रेड लाइन है, ठीक है।
अब यहाँ पे ब्लू लाइन इस तरीका से क्रॉस कर गया तो हमारा ये बाय सेटअप का इंडिकेशन आया कि ब्लू लाइन ऊपर में यहाँ पे क्रॉस किया, ठीक है। अब गाइज ये अगर किसी सपोर्ट जोन के पास इस टाइप से हुआ है, ब्लू लाइन ऊपर क्रॉस किया है रेड लाइन को, तो हमारा बाय सेटअप बनेगा। और हमको देखना है कि ऊपर में जो रेजिस्टेंस जोन है ये हमारा प्रॉपर रेजिस्टेंस जोन कहाँ पे है। अगर इस रेजिस्टेंस जोन को क्रॉस करके कैंडल भी बहुत अच्छा मोमेंटम देके ग्रीन कैंडल के साथ इसको ब्रेकआउट करता है तो हमारा यहाँ पे डबल कंफर्मेशन होगा और यहाँ, यहाँ पे हम लोग बाय के लिए इनिशिएट कर सकते हैं अपनी ट्रेड को, राइट। और इसमें क्या है कि स्टॉप लॉस जो होगा यहाँ पे जितने भी कैंडल यहाँ पे थोड़ा बहुत रहेगा इसका जो ओवरऑल लो होगा वो हमारा यहाँ पे स्टॉप लॉस हो जाएगा, जो कि आपको प्री डिफाइंड रहता है मार्केट में पहले से। और टारगेट कितना होगा, जो भी हमारा इसका लेंथ होगा इस यहाँ से स्टॉप लॉस तक का, ये जितना भी लेंथ होगा इतना हम लोग वन इस टू वन पहले लेने का कोशिश करेंगे। इसके बाद टू थ्री जो भी मिलता जाएगा हमको इसको ट्रेल करते जाना है, ठीक है। ये मैंने बाय सेटअप बताया। सेल सेटअप देखो इस तरीका से मान के चलो रेड लाइन है, ब्लू लाइन इस तरीका से ऊपर से आया नीचे कर दिया, तो हमारा सेल सेटअप यहाँ पे एक्टिवेटेड हो गया। अब हमको क्या देखना है कि जब भी कैंडल यहाँ से आ रहा है इस तरीका से बनते हुए, तो नीचे में जो हमारा सपोर्ट लेवल होगा इस सपोर्ट लेवल के नीचे, यानी कि फर्स्ट कंफर्मेशन जब भी ये ब्लू लाइन नीचे आया फर्स्ट कंफर्मेशन मिल गया। सेकेंड कंफर्मेशन हम लोग को देखना है, जो भी ये सपोर्ट लाइन रहेगा इसको अगर कोई भी रेड लाइन ऊपर से, रेड कैंडल ऊपर से इस तरीका से क्रॉस करते हुए नीचे क्लोजिंग कर देता है तो हमारा ये सेकेंड कंफर्मेशन देता है। और यहाँ पर हमारा डबल कंफर्मेशन जैसे मिलता है यहाँ पे हम अपना सेल ट्रेड जो है एग्जीक्यूट कर सकते हैं। और टारगेट आपको यहाँ पे जो भी ऊपर साइड का रहेगा उतना का स्टॉप लॉस जो लगाएंगे हम जहाँ पे उसका, और नीचे में जहाँ पे सेल एक्टिवेटेड हुआ है इसके बीच का जो भी लेंथ रहेगा, जैसे कि वन इस टू वन पहले हम लोग नीचे यहाँ से वन इस टू वन टारगेट लेंगे। इसके बाद अगर मार्केट कंटिन्यू करता है ट्रेंड को तो यहाँ पे हम क्या करेंगे, अपने स्टॉप लॉस को ट्रेल करते जाएंगे बड़ा टारगेट के लिए, राइट। ये सेटअप प्रॉपर सेटअप हो गया। अब बीच बीच में आता है कि कहाँ पे अवॉइड करना है, किस कैसे सेटअप बनेगा, तो हमको क्या देखना है, मेजर इंपॉर्टेंट थिंग क्या है, प्रोफेशनल टिप्स क्या है, ये सारी चीजें मैं चार्ट पे जाने के बाद वन बाय वन एक्सप्लेन करता हूं। सबसे पहले लास्ट डे की बातें करता हूं कि जो मार्केट में आया है सिनारियो वो कैसा आया है, ठीक है। यहाँ पे देखिए सबसे पहले मैं वही बातें करूंगा जो आप लोग को बताया है। सबसे पहले यहाँ पे देखिए ये जो ब्लू वाली लाइन है ये लाइन यहाँ पे क्रॉस किया है। मैंने अभी बताया था आपको कि रेड लाइन के ऊपर जैसे ब्लू लाइन जाता है तो हमारा एक कंफर्मेशन मिलता है कि यहाँ पे बाय साइड के लिए मार्केट रेडी हो रहा है, ठीक है।
तो गाइज जैसे हमारा फर्स्ट यहाँ पे इंडिकेशन मिलता है, फर्स्ट इंडिकेशन जैसे कि बाय साइड मार्केट हो गया, इसके बाद हमको देखना है कि जो ऊपर का रेजिस्टेंस जोन है, जैसे यहाँ पे देखेंगे ये वाला हमारा मेजर रेजिस्टेंस जोन है जो रेंज रेजिस्टेंस है, इसको मार्केट ब्रेकआउट कब करता है, इसको ब्रेकआउट प्रॉपरली ग्रीन कैंडल के साथ कर देगा तो हमारा बाय यहाँ पे इनिशिएट कर देंगे, ठीक है। अब देखिए मार्केट पहली बार ये कैंडल जैसे ऊपर गया यहाँ पे इस तरीका से, तो ये इसको ये जो रेंज रेजिस्टेंस था ब्रेकआउट नहीं किया। इसके बाद मार्केट एक बार फिर से यहाँ पे रिट्रेसमेंट के लिए आया इस तरीका से, सेकेंड टाइम इसको जाके ब्रेकआउट दिया, तो यहाँ पे हमारा जो बाय है वो इनिशिएट होगा। अब देखो यहाँ पे इंपॉर्टेंट बात क्या है कि मार्केट के लास्ट टाइम में मार्केट यहाँ पे क्लोज ही हो गया, मतलब थोड़ा बहुत प्रॉफिट दिया होगा, लेकिन कल जैसे मार्केट ओपन होगा तो आप लोग देखना इस strategy के अकॉर्डिंग ये टारगेट आपको मार्केट अपसाइड ही यहाँ पे जाते हुए नजर आएगा। ये आप लोग कल live देख लेना, ठीक है। अब यहाँ पर देखिए एंट्री हमारा यहाँ पे हुआ जो हमारा प्री डिफाइंड था एंट्री यहाँ पे, और स्टॉप लॉस हमारा देखिए सबसे पहले पता होता है, ये हमारा इसका लो पॉइंट, मतलब इस इतना दूर के रेंज का जो भी लो पॉइंट होगा वो हमारा स्टॉप लॉस हो जाएगा। ये वाला हमारा यहाँ पे एसएल हो गया, ठीक है। अब प्रॉपर एसएल पता है, टारगेट हमारा क्या होगा, इतना से इतना, मतलब जहां पे एंट्री हुआ है यहाँ पे हुआ है, और नीचे में जो भी रेंज है इसके रेंज का जो भी लेंथ है यहाँ से यहाँ तक का, ये हमारा फर्स्ट टारगेट हो जाएगा। यहाँ पे देखिए मुश्किल से हमको हमको लगता है वन इस टू वन यहाँ पे मुश्किल से दे ही दिया है, अगर नहीं भी दिया है तो कल अगर आप लोग ने इसको होल्ड भी रखा होता तो आपको ये सारी चीज़ें पता होता, लेकिन strategy तो मैं आज बता रहा हूँ, आप लोग को पता होगा नहीं, तो मुझे उम्मीद है कि नेक्स्ट आप लोग इसको जरूर अप्लाई करेंगे। BTST के लिए भी यहाँ पे जा सकते हैं, अगर हमारा यहाँ पे सेटअप है, सेटअप के अकॉर्डिंग हमारा स्टॉप लॉस पता है, स्टॉप लॉस लगा है, एंट्री कर चुके हैं, कुछ थोड़ा बहुत भी इंट्राडे के लिए भी प्रॉफिट दे चुका है, इंटर करके बाहर भी हो सकते हैं प्रॉफिट बुक करके, अदरवाइज होल्ड भी रख सके, टारगेट आपको अभी बहुत बड़ा टारगेट यहाँ पे देगा, राइट। अब देखिए गाइज इसी दिन हमारा सेकंड यहाँ पे फर्स्ट ट्रेड मॉर्निंग में आया था, ये वाली जो मैंने बताया आपको ये सेकंड ट्रेड था, ठीक है। कभी-कभी दो भी मिल जाते हैं, लेकिन मैक्सिमम टाइम आपको एक मिलेगा। अब यहाँ पे देखिए हमको क्या करना है, सबसे पहले हमारा जो सेटअप का आता है उसको देखना है, ठीक है। यहाँ पे देखिए गाइस जो हमारा फर्स्ट कंफर्मेशन है उसको देखना है कि मार्केट यहाँ पे दिया है या नहीं दिया है। फर्स्ट कंफर्मेशन है ब्लू लाइन, यहाँ पे अगर रेड लाइन के नीचे आ जाता है क्रॉस करके तो यहाँ पे हमारा एक सेल साइड का कंफर्मेशन मिलता है कि यहाँ पे मार्केट सेल साइड में जाने वाला, राइट, जो कि हमारा कल से ही कंफर्मेशन दिया हुआ है। अब हमको क्या देखना है कि कोई यहाँ पे सपोर्ट जोन जो नीचे में प्रॉपर सपोर्ट होगा वो सपोर्ट जोन कहाँ पे है और कैसे मार्केट यहाँ पे ओपन होगा और कैसे उसको क्लोज करेगा। यहाँ पे देखिए ये वाली जो मैंने आपको ड्रॉ करके दिखाया ये वाली सपोर्ट जोन है। कैसे? क्योंकि मार्केट लास्ट टाइम यहाँ पे एक्टिवेटेड हुआ था सेल साइड में, थोड़ा बहुत प्रॉफिट दे के आपको क्लोज कर दिया, जैसा कि मैंने अभी बाय साइड में यहाँ पे बताया, सेम सिनारियो देखिए यहाँ भी इसी टाइप से रिएक्ट करेगा। देखना मार्केट ओपन होगा, ग्रीन कैंडल बनाएगा, लेकिन यहाँ पे देखिए मार्केट क्लोज किया है, कल ओपन जैसे हुआ देखिए आपके सामने में यही वाला रिजल्ट आपको दिया है।
यहाँ पे सेल करके भी जाते हैं STBT लेके, तो आपको रिजल्ट यहाँ पे मिलता और काफी बड़ा रिजल्ट मिलता गाइज, ठीक है। अब हमको क्या देखना है कि कंफर्मेशन फर्स्ट कल से ही मिला हुआ है। अगर हम न्यू एंट्री के लिए देख रहे हैं तो अब हमको सपोर्ट लेवल देखना है। सपोर्ट लेवल यहाँ पे मार्केट ड्रॉ किया हुआ है। जैसे इस सपोर्ट को यहाँ पे देखिए ब्रेकडाउन किया रेड कैंडल के साथ, तो मैंने क्लियरली आपको बताया रेड कैंडल वॉल्यूम वाली कैंडल ब्रेकआउट करता है नीचे, तो यहाँ पे हमारा क्या होगा, सेल इनिशिएट हो जाएगा। ये हमारा सेकंड कंफर्मेशन हो गया सेल साइड के लिए। फर्स्ट कंफर्मेशन ये वाला, सेकंड कंफर्मेशन ये वाला, मतलब डबल कंफर्मेशन हमको मिल गया। अब जैसे यहाँ पे सेल इनिशिएट होगा, हमको सबसे पहले क्या करना है, स्टॉप लॉस लगाना है। स्टॉप लॉस कहाँ होगा, इस लाइन के ऊपर, यानी कि इतना दूर का जो भी हमारा रेंज होगा, ये देखिए यहाँ पे ये रेंज है, तो ये वाली रेंज जो भी होगा इसके ऊपर हमारा स्टॉप लॉस यहाँ पे हो जाएगा और हमारा सेल जो है यहाँ पे एक्टिवेट हो जाएगा, ये वाला कंडीशन। तो ये सारी चीज़ें आपको प्योरली पता होगा, स्टॉप लॉस और यहाँ पे हमारा सेल। अब हमको वन इस टू वन सबसे पहले यहाँ पे टारगेट देखना। देखिए वन इस टू वन क्या, ये तो इतना बड़ा टारगेट दिया है ना, मैं इसको कम ही बता रहा हूँ, इतना बड़ा टारगेट दिया। देखिए सेल इनिशिएट हुआ है हमारा, यहाँ पे इनिशिएट हुआ और यहाँ से देखिए टारगेट आप देखिए लगभग यहाँ पे अगर मैं बात करूँ ओवरऑल तो यहाँ पे 375 से यहाँ पर जो लो लगाया है 40,900, यानी कि 400 प्लस पॉइंट का यहाँ पे आपको वन वे टारगेट यहाँ पे मिला हुआ है। और यहीं पे अगर स्टॉप लॉस की बात करते हैं तो 120 टू 30 पॉइंट का यहाँ पे स्टॉप लॉस वनली है। तो देखिए आपके अकॉर्डिंग strategy कितना बड़ा इफेक्टिव है और कितना बड़ा ये इसकी एक्यूरेसी है। टारगेट भी देगा तो ह्यूज टारगेट देगा, स्टॉप लॉस का चांसेस बहुत ही कम है क्योंकि कंफर्मेशन डबल होती है। जैसे डबल कंफर्मेशन होती है हमारा श्योरिटी वहां पे कॉल साइड में या सेल साइड में जाने का बहुत ज़्यादा हो जाता है और वो टारगेट भी अल्टीमेट टारगेट देता है, ठीक है। दो रिजल्ट्स मैंने एक ही दिन बताया, दोनों यहाँ पे प्लस है। इसके बाद मैं प्रीवियसली भी दिखा देता हूँ और banknifty nifty दोनों में काम करेगा, दोनों में आप लोग इसको बैक टेस्ट कर सकते हैं। इसके बाद मैं पहले कहूंगा कि एक लॉट से ट्राई कीजिए, ठीक है। option में, option में बाय सेल कैसे करते हैं, आप लोग सेम एज it is जहां पे मार्केट चल रहा होता है एट द मनी लीजिए, ठीक है, एट द मनी लीजिए, हमेशा काम करेगा। मैं हमेशा वही सब video में इसी को रिकमेंड करता हूं, सबसे बेस्ट होता है, ठीक है। एट द मनी लीजिए और यहाँ पे क्या करना है, जैसे मार्केट इस लेवल को ब्रेक किया तो इसी लेवल के नियर जो भी स्ट्राइक प्राइस होगा उसको आप सेल कर दीजिए। और स्टॉप लॉस सेल यहाँ मतलब सेल कहने का मतलब कि अगर मार्केट नीचे सेल साइड में एक्टिवेटेड होता है तो पुट बाय कर सकते हैं, ठीक है। यहाँ पे आप लोग पुट बाय कर सकते हैं। और यहीं पे अगर मार्केट इसको अप साइड ऊपर ब्रेकआउट करता है, बाय साइड में इनिशिएट करता है ट्रेड, तो यहाँ पे हम लोग कॉल बाय कर सकते हैं, ठीक है, एट द मनी. ये चीजें क्लियर हो गया, कोई भी डॉट यहाँ पे नहीं रहना चाहिए। अब यहाँ पे एक खास इंपॉर्टेंट चीज मैं आप लोगों को बताता हूं, देखिए आपके लिए भी और सबके लिए काफी ज्यादा इंपॉर्टेंट है, काफी ज्यादा।
यहाँ पे इंपॉर्टेंट क्या है कि सबसे पहले मैं प्रीवियस डे की बात करूंगा। देखिए मार्केट क्या किया है, कैसे किया है। यहाँ पे देखिए सबसे पहले कि मार्केट में ये जो ब्लू वाली लाइन था ये ऊपर इंडिकेट किया हुआ था, इसका मतलब है कि बाय इनिशिएट करने के लिए मार्केट सोच रहा है। लेकिन बाय के लिए अगर ऐसा सोच रहा है तो इसको जो है ब्लू वाली लाइन को रेड लाइन के ऊपर ही रहना था, लेकिन यहाँ पे देखिए फिर से क्लोज कर दिया, नीचे क्लोज कर दिया इसके। तो जैसे नीचे नीचे क्लोज कर दिया और नीचे क्रॉस कर दिया इसके नीचे, तो हमको क्या करना, अब यहाँ पे सेल इनिशिएट करना है। अब देखिए ये वाली रेड कैंडल है, ये वाली रेड कैंडल यहाँ पे आया, जो हमारा सपोर्ट है, सपोर्ट तो यही होगा, सपोर्ट को यहाँ पे ब्रेकडाउन कर दिया और ब्रेकडाउन करने के साथ बहुत लोग यहाँ पे ट्रैप हो गए होंगे। ट्रैप कहने का मतलब कि ये गलत एंट्री है। अब आप यहाँ पे कहेंगे, क्वेश्चन हमसे कर सकते हैं कि सर ये गलत एंट्री है लेकिन हमारा स्टॉप लॉस जो यहाँ पे होता है वो तो हिट नहीं हुआ। चलो ठीक है, मैं मानता हूं कि आपने यहाँ पे एंट्री कर दिया गलत एंट्री, लेकिन स्टॉप लॉस हिट नहीं हुआ था। अब इसका मतलब ये नहीं कि मैं रूल को बार बार ब्रेक करूंगा और मैं ऐसा ही गलत एंट्री लूंगा। गाइस जब गलत एंट्री आप लेंगे, मान के चलो कि अभी आपका स्टॉप लॉस हिट नहीं हुआ, लेकिन मैक्सिमम टाइम ये आपका स्टॉप लॉस यहाँ पे हिट कर देगा, ठीक है। जैसा कि आप लोग इसी वाले कंडीशन में ले लिए, यहाँ पे ऊपर गया, आप कहते हैं कि नहीं ब्रेकआउट करने का वेट नहीं करेंगे, जैसे ऊपर गया हमको बाय कर लेना था तो ये आपका स्टॉप लॉस हिट कर देता। तो सेम एज इट इज हमको सारे फंडामेंटल चीजें को समझना है, सारे रूल को समझना है, इसके बाद ही हमको यहाँ पे प्रॉपर देखना है। तो हमारा प्रॉपर एंट्री यहाँ पे कहाँ पे होता है, देखिए सबसे पहले यहाँ पे हम लोग एक जो रेंज सपोर्ट है इसको हम लोग यहाँ पे ये ड्रॉ कर लिए, ठीक है। अब जैसे रेंज सपोर्ट ड्रॉ कर लिए मार्केट यहाँ पे हमारा प्रॉपर एंट्री मिलता, जब ये हमारा ग्रीन वाली ये जो ये जो ब्लू वाली लाइन है ये कंप्लीटली हमको इंडिकेशन कर देता कि ये हम नीचे ही हैं। आप लोग फर्स्ट कंफर्मेशन मैं दे चुका हूँ, सेकंड कंफर्मेशन यहाँ पे एंट्री ले सकते हो। तब जैसे डबल कंफर्मेशन मिलता हम यहाँ पे एंट्री कर जाते हैं। अब ये मार्केट का लास्ट टाइम है तो हम लोग यहाँ पे एंट्री कर सकते थे, जैसा मैंने बताया सेल यहाँ पे सेल करके कल के लिए भी टारगेट ले सकते थे। इतना बड़ा टारगेट आपको इंट्राडे में ही मिल गया, ठीक है। अगर हम यहाँ से देखें स्टॉप लॉस जहाँ पे हम लगाएंगे, यहाँ पे ओवरऑल जो हाई है यहाँ पे, तो इतना बड़ा टारगेट वन इस टू वन आपको मैक्सिमम यहाँ पे मिल ही गया, ठीक है। लेकिन अगर इसको होल्ड रखते तो कल भी आपको देखिए वन इस टू वन से ज्यादा मुझे लगता है यहाँ पे मिल गया, और इतना ही नहीं ये नीचे जाता ही रह गया, मतलब वन इस टू फोर यहाँ पे मिला हुआ है इतना छोटा स्टॉप लॉस में। तो यही चीजें होती है, आपको जेन्युइनली सारे चीजें परफेक्ट बनने देना होता है। तो यहाँ पे हमको ये strategy क्या किया, डबल कंफर्मेशन जो है ये हमको बचा लिया यहाँ पे रॉन्ग एंट्री से, ठीक है, जो कि हमारा फेक ब्रेकआउट हुआ। और सेकंड जो यहाँ पे प्रॉपर ब्रेकआउट हुआ ये हमको डबल कंफर्मेशन के साथ बताया कि यहाँ पे एंट्री कर सकते हैं, वो भी बेहतरीन तरीके से। और रिस्क रिवार्ड आपके सामने है one is to four कितना बड़ा रिस्क रिवार्ड दिया है। इसमें जो प्लस पॉइंट है, अब मैं ये चीज़ें बताऊंगा जो प्रोफेशनल टिप्स है, इसको आप BTST और STBT ये दोनों के लिए भी यूज कर सकते हैं। ये आपके लिए प्लस पॉइंट है। जैसे कि मैंने आपको यहाँ भी दिखाया और यहाँ भी आज के लिए भी मैंने बाय साइड के लिए आपको दिखाया, ठीक है। बाय साइड के लिए मैंने जो नीचे में ये वाली बताया था, यहाँ पे देखिए एक्टिवेटेड है, टारगेट नहीं दिया, मार्केट क्लोज कर दिया लास्टली। अब कल देखना ये आपको यहाँ पे टारगेट जरूर देगा। तो ये सब सारी चीज़ें आप लोग कर सकते हैं। इंट्राडे में मैंने बताया कि यहाँ पे देखो ब्रेकआउट हुआ तो इंट्राडे में भी टारगेट दिया। तो मतलब इंट्राडे, BTST सारे चीज़ें आप बहुत बेहतरीन तरीके से, और वो भी डबल कंफर्मेशन 90% एक्यूरेसी के साथ। तो गाइज ये strategy आपके लिए कितना बेहतरीन है और कितना सूट करता है, और आप मुझे इसको कमेंट में ज़रूर बताना। और गाइज video पसंद आया तो video को एक प्यारा सा लाइक जरूर कीजिएगा और आप लोग बैक टेस्ट करके ज़रूर बताइएगा कि कैसा रहा, क्या परफॉर्मेंस आपके लिए दे रहा है, ठीक है। तो गाइज अगर इस चैनल में आप लोग न्यू हैं तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें फॉर लेटेस्ट अपडेट के लिए। तो मिलते हैं इसी तरह एक नेक्स्ट video में। Thank you so much for your love and support.